हाय एवरीवन SOL के जो सेमेस्टर वन और सेमेस्टर थ्री के स्टूडेंट हैं, जिनका एडमिशन या तो नया एडमिशन है 2023 का, वो सेमेस्टर वन के हो गए, या जिनका एडमिशन 2022 का है तो वो सेमेस्टर थ्री के हो गए। तो आप लोगों के इंटरनल असेसमेंट कब से कंडक्ट होंगे, आज की इस वीडियो में इसी चीज़ को मैं डिस्कस करूंगा। लेकिन उससे पहले चूंकि 2023 के बच्चे ऐसे हैं जो इंटरनल असेसमेंट से अवेयर नहीं हैं, तो उनको थोड़ा इंटरनल असेसमेंट के बारे में बताना चाहता हूँ। देखिए, इंटरनल असेसमेंट के अंदर क्या होगा, आपको ऑनलाइन एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो आपको SOL की वेबसाइट पर आकर एक इस तरह का लिंक आएगा। यहाँ पर आपको रोल नंबर और बारकोड की मदद से लॉगिन करने को बोला जाएगा। I know अभी बारकोड नहीं आया है और पीजी कोर्सेज का तो अभी रोल नंबर भी नहीं आया है, पर वो काफ़ी जल्द जनरेट हो जाएगा, आपको एसएमएस आ जाएगा। तो कुछ इस तरह की विंडो आएगी जहाँ पर लॉगिन करने को आपसे बोला जाएगा और जैसे ही आप लॉगिन करते हो तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने रहता है, जहां पर आपको जिस भी दिन जिस भी सब्जेक्ट का इंटरनल असेसमेंट होगा और जिस भी टाइम पर होगा उस टाइम पर आपको उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के आगे शो कर जाएगा कि भाई आपका इंटरनल असेसमेंट लाइव है। इस लिंक पर क्लिक करके इंटरनल असेसमेंट आप लोग दे सकते हो। फिर कुछ इस तरह का इंटरफेस रहता है जहाँ पर ऊपर क्वेश्चन पेटलेट यहाँ पे शो होती है कि कितने क्वेश्चन हैं। जनरली थर्टी फाइव क्वेश्चन होते हैं और फोर्टी फाइव मिनट्स का आपका ये एग्ज़ाम रहता है। ऊपर टाइमर भी शुरू हो जाता है। ठीक है, अब जैसे फॉर एग्जांपल आपके सात सब्जेक्ट हैं, तो इन सात सब्जेक्ट का जो इंटरनल असेसमेंट होगा सात अलग अलग दिन में रखा जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल लेते हैं, आज लेट सपोज 25 अक्टूबर है, तो 25 अक्टूबर को इंटरनल असेसमेंट हो गया, लेट सपोज ईवीएस का हो गया। फिर 26 अक्टूबर को लेट सपोज पॉलिटिकल साइंस का हो गया। फिर 27 अक्टूबर को लेट सपोज बिजनेस लॉ का हो गया। इस तरह से इंटरनल असेसमेंट अलग अलग सब्जेक्ट के अलग अलग दिन में रखे जाएंगे और वो जिस जो भी टाइम आपका होगा उस टाइम स्टार्ट होने से पाँच दस मिनट पहले आप वेबसाइट पर लॉगिन करके बैठ जाओगे और इस तरह का इंटरफेस आपका आएगा लॉगिन करने के लिए। लॉगिन आप करोगे, देन जो भी सब्जेक्ट होगा उसके आगे ऑप्शन रहेगा ब्लू कलर का, उस लिंक पर जाओगे, देन अपना इंटरनल असेसमेंट आप लोग दे सकते हो। क्वेश्चन रहेंगे, उसके चार ऑप्शन रहेंगे, कोई भी ऑप्शन आपको लगता है सही है वो सेलेक्ट करो, देन येलो कलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करो, देन आगे फर्दर प्रोसीड करके आप अपने इंटरनल असेसमेंट कंप्लीट कर सकते हो। याद रखिए इसका टाइम बाउंड होता है, हर एक सब्जेक्ट का असेसमेंट अप्रॉक्स अप्रॉक्स पैंतालीस मिनट का होता है और ऊपर टाइम ड्यूरेशन शुरू हो जाएगा जब भी आपका इंटरनल असेसमेंट जिस भी टाइम पर शुरू होगा। लोगों की तसल्ली के लिए एक चीज़ और मैं आपको दिखा देता हूँ। इंटरनल असेसमेंट शुरू होने से कुछ दिनों पहले SOL की वेबसाइट पर एक datesheet आएगी इंटरनल असेसमेंट की। वो datesheet कुछ इस प्रकार होगी, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है ना कि 28 जून को इंटरनल असेसमेंट है, वो इस सब्जेक्ट का है, सब्जेक्ट का कोड ये है, नाम ये है, और जेंडर भी कुछ कुछ सब्जेक्ट में क्या होता है भाई, जेंडर चेंज कर देते हैं, मतलब जेंडर चेंज नहीं, सॉरी, बॉयज़ का अलग रखते हैं और गर्ल्स का अलग रखते हैं और कुछ कुछ कंडीशन में दोनों बॉयज़ एंड गर्ल्स का एक साथ टाइमिंग रखते हैं। तो ये दो बजे इंटरनल असेसमेंट होगा कॉर्पोरेट अकाउंटिंग का 28 जून को। इस तरह से इंटरनल असेसमेंट शुरू होने से कुछ दिन पहले वेबसाइट आ जाएगी, जहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कि किस सब्जेक्ट का इंटरनल असेसमेंट किस दिन है और किस टाइम पर है। तो ये डाउट भी आपका क्लियर हो गया। और इन पीडीएफ में आपको लिंक्स वगैरह दे दिए जाएँगे, हेल्पलाइन नंबर दे दिए जाएँगे, आपको अगर दिक्कत आती है तो इन हेल्पलाइन नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो एटसेट्रा। ठीक है, तो ये इशू है। ईमेल आईडी भी आपको दी जाएगी इंटरनल असेसमेंट के दौरान, कोई अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वहाँ पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो ये सारा मैंने आपको बता दिया कि कैसे और किस तरीके से इंटरनल असेसमेंट होता है। अब बात आती है कि एक्चुअल में इंटरनल असेसमेंट होंगे कब। देखिए, SOL के जो एग्ज़ाम है वो मिड दिसंबर से शुरू हैं और इंटरनल असेसमेंट जो देखा गया है वो एग्ज़ाम शुरू होने से कुछ दिन पहले ही होते हैं। जैसे जनरली अगर मैं बात करूँ 2022 वाले बैच के सेमेस्टर वन के असेसमेंट जो हुए थे वो हुए थे आपके एग्ज़ाम शुरू होने से लगभग 10 दिन पहले। वहीं सेकंड सेमेस्टर की अगर बात करूँ तो इसके इंटरनल असेसमेंट एग्ज़ाम शुरू होने से 20-25 दिन पहले शुरू हो गए थे, 20-22 दिन पहले। अब बात आती है थर्ड सेमेस्टर के कब शुरू होंगे, तो आप ये अज्यूम करके चलिए 20 नवंबर या उसके बाद से, हो सकता है इससे पहले भी, लेकिन मोर चांसेस यही हैं 20 नवंबर या उसके बाद से ही इंटरनल असेसमेंट आप लोगों के होंगे। अब चूँकि सेमेस्टर वन वाले बच्चे भी हैं और सेमेस्टर थ्री वाले बच्चे भी हैं, दोनों सेमेस्टर के असेसमेंट लेने हैं तो दोनों को मैनेज करना पड़ेगा। वेबसाइट हैंग ना हो तो इस तरीके से datesheet बनानी पड़ेगी सो that exam clash ना करें। क्लैश करेंगे तो वेबसाइट पर लोड बढ़ेगा और वो चांसेस होते हैं कि वेबसाइट का सर्वर डाउन हो जाए। तो ऐसा हो सकता है कि पहले सेमेस्टर वन के असेसमेंट हो जाए, फिर सेमेस्टर थ्री के, या फिर वाइसे वर्सा भी हो सकता है। या ऐसा भी हो सकता है कि बीए प्रोग्राम के असेसमेंट अलग रखें और बाकी कोर्सेज के असेसमेंट अलग रखें, बिकॉज़ आधे से ज़्यादा बच्चे बीए प्रोग्राम के ही होते हैं SOL में। तो आप ये मानकर चलिए 20 नवंबर या उसके बाद से ही आपके असेसमेंट होंगे। उसकी सारी डिटेल गाइडलाइंस वेबसाइट पर आ जाएंगी इनफ टाइम पहले, जिसके बारे में हम आपको डेफिनेटली इन्फॉर्म करेंगे। ठीक है, तो ये आज की इस वीडियो में अपडेट थी दोस्तों। बाकी आप अपनी थ्योरी एग्जाम की प्रिपरेशन चालू रखिए और जो भी इस इन्फॉर्मेशन रहेगी हम आपको इन्फॉर्म करेंगे। और याद रखिए, काफ़ी बच्चे सवाल करते हैं कि सर क्या इंटरनल असेसमेंट देना ज़रूरी है। देखो मेरे हिसाब से तो ज़रूरी है, क्योंकि ये क्रूशियल पार्ट है आप लोगों के असेसमेंट का। इसके मार्क्स ऐड होते हैं फाइनल एग्जामिनेशन में, यानी कि फाइनल थ्योरी एग्जाम के जो मार्कशीट बनती है आपकी, उसमें इसके मार्क्स भी ऐड होते हैं। तो ये असेसमेंट देना ज़रूरी है। अब मैं लेकिन या पर वाली बात बिल्कुल नहीं करूँगा इस वीडियो के अंदर। आई होप ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी हो, तो वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you.